आप लोगों का फिर से स्वागत है मेरे नए ब्लॉक में और अभी मैं मितलांचल की पावन धर्ती मध्वनी जी ले माया हूँ जो करीब मध्वनी से 15 किलमेटर दूर राजनगर में है और यह बहुत ही पुराना मा काली का मंदीर है जिसका अभी मैं आप लोगों को दर्शन कराने जा रहा हूँ और कहा जाता है कि जब 1932 में जब भुकम पाया था तो जितनी भी राजनगर में जितनी भी मंदीरे की दोरवर थी वो नश्ट हो गई थी और यही मा काली के जो मंदीर है जो सुरक्षी तरह और कहा जाता है कि जब यहां पर संधिया आरती हुती है तो और घंटे की आवाज पांच किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है तो आईए चलिए दिखाते हैं मा काली का मंदीर आप लोगों को पहले मैं भी अपने जुता खूल देता हूं और यह जो पेंटिंग देख रहे हैं यह आपका मिथला पेंटिंग है यह आप अब हरा के लिए पर दिमाग जो रहा है आएं आए मा काली का मंदीर प्रश्षन कराते हैं आप लोगों को अब पूरा यह देख सकते हैं राजस्थान से यह सरमर्मर को मंगाया गया है और यही वह घंटी है जिसे बजाने पर करीब पांच किलोमीटर दूर तक अब आज जाती है तो अभी आप देख रहे हैं मिथला दर्शन में राजनगर में मा काली का मंदिर कि दोफार के समय में मैं मंदिर के में आया हूं तो जिसकारण मंदिर का पट बंद है और मैं आपको कोर्सिस करूंगा दिखाने के जिकने भी आप सर्मर्मर देख रहे हैं ये स्पेसर और राजस्तान से मंगाए हैं वे सारे सर्मर्मर है जैमा काली और ये जितने भी महल आप देख रहे हैं राजा महिश्वर जी के द्वारा बनाया गया ये मंदिर है और क्या सर्मर्मर से बनाया गया आप देख सकते हैं और जो मंद से यहां मुराद मांगते हैं लोग वो मुराद ही यहां पूरी होती है क्या भवे न जारा मा काली का मंदीर आप लोग देखे रहे हैं अवी मिधला दर्शन और ये पूरा ना ये पूरा मंदीर सर्मर्मर से बनाया हुआ है देख सकते क्या सुंदर भवे मा काली का मंदीर राजनगर में आपका मा काली का भवे मंदीर रह पूरा इ। क्यक्यान्थ पूरा अनुवड़ मih पूर्शन आफ कुं पूरा रोग रत्या-जाशन लाइक शेर सब्सक्राइब जय हिन जय भारत